दोस्तों JKSSB ने अभी रिसेंटली जेई सिविल का नॉर्मलाइज्ड रिजल्ट जो है वो दोबारा से शेयर किया है। कल जो टॉपर थे वो आज टॉपर नहीं है। आई I mean mean, कल जो पहले नंबर पे जो पहला रैंक जिनका था वो अब पहले रैंक पे नहीं है, उनका रैंक चेंज हुआ है। तो भाई नॉर्मलाइज्ड जो स्कोर कार्ड है अभी JKSSB ने जेई सिविल का लाया है। अब जो कैंडिडेट्स हैं jkpsi के, जेके jkpsi के कैंडिडेट्स को कहीं ना कहीं ये दिमाग में है कि भाई क्या नॉर्मलाइज्ड स्कोर कार्ड हमारा भी शेयर होगा या नहीं। तो विद फैक्ट्स आपके साथ बात करेंगे, विद प्रूफ आपके साथ बात करेंगे, बगैर हवाबाजी में यहाँ पे बात नहीं होगी, ठीक है। तो आ, मैं अपनी वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। और इसके साथ में ही दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं JKSSB के फॉरेस्टर क्लासेस हमने ऑलरेडी स्टार्ट कर दी हैं और आज हमने छः एपिसोड कंप्लीट कर दिए। और हमने आज जो क्लास अलेवेंथ की क्लास अलेवेंथ की जो फिजिक्स है वो कंप्लीट कर दी है जनरल साइंस की छः एपिसोड्स में। और अब हमारा जो है वो क्लास ट्वेल्थ का फिजिक्स स्टार्ट हो जाएगा। और इसके साथ में ही दोस्तों आपका जो है वो सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करते हैं आपके रिजल्ट को लेके। जब मैं इस पीडीएफ को ओपन करता हूं दोस्तों यहाँ पे, तो मुझे क्लियर कट समझ आ जाता है कि यहाँ पे बताया जा रहा है result oblique score card score sheet of the candidates in CBT for post of JE civil department. अब यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि हमें बताया कि उन उनतीस ग्यारह दो हज़ार बाईस को नोटिफाई किया गया था फार्मूला नॉर्मलाइजेशन का। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन का बताया गया है कि अब क्योंकि अलग अलग शिफ्ट होती है तो भाई नॉर्मलाइजेशन तो जेन्युइन बात है, वो तो होगी ही यार। अब यहाँ पे बताया गया है कि अब जो है वो नॉर्मलाइज्ड स्कोर बच्चों का आ चुका है और based on the normalised scores of the candidates who appeared in the CBT, तो यहाँ पे जो है वो अब कैंडिडेट्स का स्कोर जो है वो आ चुका है। अब यहाँ पे अगर आप देखें दोस्तों एक मज़े की चीज़ मज़े की चीज़ यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आपको एक बार आपको ज़रा स्क्रीनशॉट स्क्रीनशॉट में यहाँ पे आप देखिए जो सबसे पहला टॉपर है, जो मैंने आपसे कहा था कि भाई ये शेख हम, हारिस हमीद है, इनका स्कोर 105 था कल, मतलब ये सीबीटी में इनका आउट ऑफ 120 टोटल स्कोर था और ये एग्रीगेट स्कोर नहीं था, ये सीबीटी स्कोर था, यहाँ पे इन्होंने मेंशन करके रखा था। अब यहाँ पे ज़रा अगर आप देखें तो यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं ये स्क्रीनशॉट, ये है आज का स्क्रीनशॉट। एक सेकेंड, जस्ट अ सेकेंड, हाँ ये आज का स्क्रीनशॉट है। तो भाई जो लड़का टॉपर था मोहम्मद मीर मोहम्मद शेख हारिस हमीद जो पहले नंबर पे था वो आज जो नॉर्मलाइज रिजल्ट आया है, इस नॉर्मलाइज रिजल्ट में जो है वो क्या हो गया है, दूसरे नंबर पे आ दूसरे नंबर पे आ गया और इसका 110 स्कोर आ गया। That means Sheikh Haris जो है वो 105 स्कोर कर रहा था, लेकिन इसका स्कोर जो है वो 110 हो गया। और यहाँ पे दानिश अशरफ जो है वो अभी यहाँ पे टॉप नंबर पे दिखा रहा है और इसका एक सौ ग्यारह point nine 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 triple nine six six, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फिगर्स है। इसका मतलब ये है कि जब भी भाई नॉर्मलाइज स्कोर आता है तो इसकी ये फिगर्स होती हैं पांच फिगर्स, मतलब तीन के बाद तीन डिजिट्स के बाद ये पांच फिगर्स, या दो डिजिट वाला स्कोर भी होगा तो उसमें पांच फिगर्स आती हैं। अब यहाँ पे मेरे पास JKPSI का रिजल्ट है, यहाँ पे आप अगर देखें JKPSI के रिजल्ट में तो jkpsi result में भी आप देख सकते हैं 135 कैंडिडेट का स्कोर है। तो यहाँ पे अगर आप देखें 125 एक कैंडिडेट का स्कोर है। 125 में जब ये आप 7.50 ऐड करते हैं तो ये बनता है 133.18118। तो मतलब ये कहीं ना कहीं मुझे दिख रहा है कि भाई ये शायद नॉर्मलाइज्ड स्कोर है, ठीक है, मुझे मुझे जेन्युइनली लग रहा है कि भाई ये नॉर्मलाइज्ड स्कोर है। अब मैं अगर पीडीएफ की तरफ चलूँ तो पीडीएफ में अगर हम देखें तो पीडीएफ में तो भाई यहाँ पे जो है यहाँ पे दिखाया गया है कि ये जो स्कोर है इनका, यहाँ पे आप देखिए ये तो भाई नॉर्मलाइज्ड यहाँ पे लिखा हुआ है, मतलब ऑब्वियसली ऊपर भी बात की है कि नॉर्मलाइज हुआ है, यहाँ पे भी नॉर्मलाइज स्कोर लिखा है। लेकिन एक चीज़ पे मुझे डाउट हो रहा है, I may be wrong, I may be wrong, यहाँ पे आप देखिए आई मे बी रॉन्ग, मैं ज़रा वो पीडीएफ ओपन करता हूँ एक बार JKPSI की। तो एक चीज़ पे दोस्तों, मेरे दोस्तों मुझे डाउट हो रहा है किस चीज़ पे कि शायद JKPSI का भी जो है वो हो सकता है नॉर्मलाइज स्कोर आ जाए, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन का यहाँ पे कोई भी कहीं पे भी जिक्र नहीं है। नॉर्मलाइजेशन का के बारे में यहाँ पे कहीं पे भी JKSSB ने जिक्र नहीं किया है, नहीं बताया है। एक चीज़ तो यहाँ पे मुझे ये चीज़ डाउट लग रही है, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मुझे ये हैरान कर रही है कि ये जो अगर पाँच छः सात फिगर्स में ये जो मेंशन्ड है that means ये एक नॉर्मलाइज स्कोर हो सकता है। अब अगर आप देखेंगे तो भाई यहाँ पे लोगों के जो है वो यहाँ पे ज़रा देखिए आप, थोड़ा ध्यान से देखिए, एक बंदा है इसका 130.98 स्कोर है और 138 पॉइंट, अब इसमें एनसी, इसके एनसीसी के पॉइंट्स कुछ नहीं है तो भाई इसका बनता है 130.98104 स्कोर बना है इसका, ठीक है। इसी तरह से दूसरा बंदा है उसका 135.52 है तो इसका बना है 130, one thirty point one fifty five one six three eight. तो ये शायद मुझे लग रहा है भाई कि ये शायद एक नॉर्मलाइज स्कोर है, क्योंकि ये साफ साफ दिखाई देता हुआ है। बट स्टिल मुझे पता है बहुत सारे लोगों का जो है वो डाउट आएगा, बहुत सारे लोग यहाँ पे क्वेश्चन करेंगे कि भाई नॉर्मलाइज स्कोर JKPSI का भी निकाला जाए, तो बट मेरे को नहीं लग रहा है यहाँ पे ये शायद हो सकता है, क्योंकि अगर अगर नॉर्मलाइज स्कोर नहीं होता तो यहाँ पे सीधा एग्रीगेट स्कोर नहीं लिखा होता, तो सीधा स्कोर लिखा होता यहाँ पे, और एनसीसी के सीधा ये ऐड करके ये फिगर्स ये छः सात पाँच पाँच छः छः फिगर्स नहीं होती। तो जो कल का रिजल्ट है JKPSI का, जो आ, आ, जो स्कोर है आपका वही है जो मुझे लगता है। आई मे बी रॉन्ग, बाकी आपको क्या लगता है, आपकी क्या राय है, आप हमें बताएं, आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। बहुत सारे लोगों को इसकी चीज़ की वजह से बहुत कन्फ्यूजन क्रिएट हो गया है, दैट्स वाई मैंने ये चीज़ें क्रिएट की है आपको। हाँ, मुझे एक चीज़ मुझे एक चीज़ ये थी कि भाई JKSSB ने अगर यहाँ पे मेंशन नहीं किया है सी बी नॉर्मलाइज स्कोर के बारे में, तो शायद जो है वो यहाँ पे JKSSB चांसेस हैं कि आ, मतलब सौ में से मुझे एक दो परसेंट चांस लग रहा है कि may be JKSSB JKPSI का भी नॉर्मलाइज स्कोर आउट करे। बट यहाँ पे मैंने आगे ना से कि 99% चांसेस हैं कि वो आउट नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे तो स्कोर ऑब्वियसली नॉर्मलाइज्ड ही दिखाई दे रहा है। तो बाकी आपका क्या भाई, आपका क्या ओपिनियन है, आपकी क्या राय है, you are free to speak, आपको फ्रीडम ऑफ स्पीच है भाई साहब। कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं, आप अपनी राय दे सकते हैं कमेंट सेक्शन में। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जितना ज़्यादा हो सकता है। और अगर आपको कोई डाउट होता है यहाँ पे अपने स्कोर को लेके, तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं। तो इसी के साथ में दोस्तों चलिए अभी के लिए और आज के लिए फ़िलहाल इतना ही है। खुदा।